नमस्कार दोस्तों, एम्प्लॉय खबर चैनल की एक और नई वीडियो में आप सभी दोस्तों का फिर से एक बार स्वागत है। दोस्तों, ईपीएस 95 पेंशन धारकों के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण खबर निकल कर आ रही है। ईपीएस 95 पेंशन धारकों के लिए संघर्षरत राष्ट्रीय संघर्ष समिति की ओर से यहाँ पर उनके उत्तर प्रदेश के कानपुर क्षेत्र में यहाँ पर एक क्षेत्रीय सम्मेलन यहाँ पर रखा गया है, जिसमें कि माननीय कमांडर अशोक राउत जी और वहाँ के सांसद भी यहाँ पर जो है शामिल होने वाले हैं। तो ये जो ईपीएस 95 पेंशन धारकों का राष्ट्रीय संघर्ष समिति की ओर से जो सम्मेलन होने जा रहा है, ये 21 मार्च 2021 को रविवार को सुबह 10 बजे से शाम 5 बजे तक के बीच यहाँ पर होगा। इसका स्थान यहाँ पर रखा गया है श्री बालाजी कर्मचारी धर्मशाला ट्रस्ट 375 A H block Kidwai Nagar कानपुर उत्तर प्रदेश में यह जो है सम्मेलन होने जा रहा है। यहाँ पर मुख्य अतिथि के रूप में श्री सत्यदेव पचौरी जी, जो कि वहाँ के सांसद है कानपुर के, वो आएंगे और माननीय कमांडर अशोक राउत जी यहाँ पर जो है शामिल होने वाले हैं। इसके अलावा जो विभिन्न 27 राज्यों में एनएसी राष्ट्रीय संघर्ष समिति यहाँ पर जो है स्थापित हुई है, जो अलग-अलग राज्यों में अलग-अलग जिलों में ईपीएस 95 पेंशन धारकों की पेंशन वृद्धि की मांगों को लेकर यहाँ पर संघर्षरत है, उन सभी अलग-अलग राज्यों की समिति के संचालक है वो भी जो है यहाँ पर उपस्थित होने की संभावना जताई जा रही है। इस बैठक के बाद देखना होगा कि एनएसी राष्ट्रीय संघर्ष समिति की ओर से ईपीएस 95 पेंशन धारकों की मांगों को लेकर आगे क्या कदम उठाया जा रहा है। आपको यहाँ पर बता दें कि ईपीएस 95 पेंशन धारकों के लिए एनएसी राष्ट्रीय संघर्ष समिति की ओर से पिछले 814 दिनों से ईपीएस 95 पेंशन धारकों की 403 मांगों को लेकर अनिश्चितकालीन आमरण अनशन यहाँ पर जिला कलेक्ट्रेट बुल्ढाना के सामने यहाँ पर जो है चलाया जा रहा है। कोविड नाइन्टीन के चलते बाकी के सभी जो आंदोलन थे वो यहाँ पर वापस ले लिए गए हैं। आगे यहाँ पर ईपीएस 95 पेंशन धारकों की मांगों को लेकर 21 मार्च को क्या निर्णय लिया जाता है, ये जानकारी हम आपको यहाँ पर जो है इस बैठक के बाद ही देंगे। साथ ही यहाँ पर आपको ये भी अपडेट दे दें कि 23 मार्च को सुप्रीम कोर्ट की ओर से भी यहाँ पर जो है सुनवाई होने जा रही है, उसमें भी क्या कुछ अपडेट आता है ये भी आपको जो है ज़रूर चैनल पर बताएंगे। दोस्तों, ये वीडियो जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक शेयर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन भी आप तक सबसे पहले पहुंच पाए। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में किसी जानकारी के साथ, तब तक के लिए बने रहिएगा एम्प्लॉय खबर चैनल के साथ। जय हिंद, वंदे मातरम।